नमस्कार, स्वागत है आपका Arthniti में, ऐसा कार्यक्रम जहां हम करते हैं उन आर्थिक मुद्दों पर चर्चा जिनसे होता है आपका सरोकार। जनवरी का दूसरा हफ्ता खत्म हो रहा है और कुछ ही दिनों बाद Budget आएगा। क्योंकि मई में चुनाव होंगे तो इस बार सरकार अंतरिम Budget पेश करेगी, लेकिन फिर भी Budget से सभी की उम्मीदें जुड़ी होती हैं। लाजमी है, आपकी भी कई उम्मीदें होंगी। हालांकि सरकार कितना कर पाएगी ये निर्भर करेगा कि अर्थव्यवस्था की हालत क्या है, सरकार के पास कितने संसाधन हैं। इससे पहले कि हम अपनी चर्चा शुरू करें, आइए नजर डालते हैं कुछ अहम आंकड़ों पर, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है GDP. पिछले पांच सालों के आंकड़ों पर अगर नजर डालें तो 2015-16 में आठ फीसदी तक GDP गया, वहीं 2017-18 में ये गिरकर 6.5 फीसदी भी आया। हालांकि 2018-19 की दूसरी तिमाही में देखिए 7.1 फीसदी था। वित्तीय घाटे की बात करें तो सरकार की कोशिश रहती है कि इसे बढ़ने ना दिया जाए। 2014-15 में 4.1 फीसदी था, इसे सरकार 2017-18 में कम करके 3.2 फीसदी तक ले आई थी। इसमें फिर से बढ़ोतरी देखी जा रही है, फिलहाल ये 3.3 फीसदी के स्तर पर है। अगर नवंबर तक के GST collection पर नजर डालें तो लगभग सभी महीनों का कलेक्शन पिछले साल अप्रैल के कलेक्शन से थोड़ा कम रहा है। अप्रैल 2018 में सरकार ने जीएसटी के जरिए एक लाख तीन हजार चार सौ उनसठ करोड़ रुपए इकट्ठा किए थे। हालांकि जीएसटी की अब थ्रेशोल्ड सीमा कम बढ़ा दी गई है, 40 लाख कर दी गई है। इसका कलेक्शन पर कितना असर पड़ेगा, इसमें रहेगी हमारी नजर अर्थनीति। दुनिया की अधिकतर अर्थव्यवस्थाएं बेशक मुश्किल दौर से गुजर रही हों, लेकिन भारत की अर्थव्यवस्था सबसे तेज रफ्तार से बढ़ रही है, ऐसा कहना है वर्ल्ड बैंक की हाल ही में प्रकाशित रिपोर्ट का। भारत साढ़े सात फीसदी की दर से विकास कर सकता है, यह सकारात्मक माहौल बना है। चार साल में हुए पॉलिसी रिफॉर्म्स से सरकार के खजाने अब खाली नहीं है, तो उद्योग जगत की सरकार से उम्मीदें और बढ़ गई हैं। अंतरिम Budget अब आने वाला है, किस सेक्टर को क्या तोहफा मिल सकता है, इस पर चर्चा करेंगे आज अर्थनीति में। हमारे साथ मौजूद रहेंगे डॉक्टर Arvind Virmani, जो अर्थशास्त्री हैं और वित्त मंत्रालय में सलाहकार भी रह चुके हैं। स्वागत है आपका। साथ ही में है Siddhrtha, जो एक नामी पत्रकार हैं।
विरमानी जी, आपसे शुरू करते हैं। इनकम टैक्स रिफंड में एक लाख करोड़ से ज़्यादा अदा किया सरकार ने, तो माना कि गुंजाइश है सरकार के पास, अब पैसा है, फिस्कल सिचुएशन अच्छी है।
देखिए, जहाँ तक टैक्सेस का है तो दो एस्पेक्ट्स हैं, एक तो जीएसटी है और दूसरा है डायरेक्ट टैक्सेस या इनकम टैक्स, कॉर्पोरेट और पर्सनल टैक्सेस। तो जहाँ तक अब तक डेटा आया है वो जो Budget एस्टिमेट थे उससे जीएसटी में थोड़ी कमी होगी और जो डायरेक्ट टैक्स इनकम टैक्स है वो उससे शायद ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा होगा। तो ओवरऑल अभी क्लियर नहीं है पर मोर और लेस इक्वल हो सकता है। तो अगर Budget Budget नंबर्स मैच करेंगे जो Budget में थे और एक्चुअल्स, तो बहुत ज़्यादा गुंजाइश नज़र नहीं आ, आती इस वक्त।
जी, लेकिन अब चुनावी साल है तो जाहिर है उम्मीदें सबको हैं। Fiscal discipline की अगर बात की जाए तो आपको कैसा लगा? आमदनी देखी जाए, खर्चा देखा जाए तो क्या सब कुछ संभाल के चली है सरकार?
जी, काफ़ी सराहनीय रही है इनकी कोशिश। आ, ये बात अलग है कि जो आप वित्तीय घाटा यदि देखें, जो तीन प्रतिशत लाने का जो वादा था वो हर साल जो है कुछ आ, कुछ पीछे रह गई है सरकार। पर अगर आप ओवरऑल पिक्चर देखें तो उसमें सरकार काफ़ी सफल रही है। जो आ, बड़ा परिवर्तन ये रहा है कि जो बिलो द लाइन आइटम्स थे, जैसे पहले क्या होता था कि जो तेल तेल की जो सब्सिडी दी जाती थी तेल कंपनियों को, उसको बॉन्ड के रूप में दे दिया जाता था और वो 10 साल तक उसकी पेमेंट होती थी और वो Budget में पूरी रूप से दिखता नहीं था। उसी तरीके से जैसे आपने रिफंड की बात की, सालों साल तक लोगों को रिफंड नहीं आता था। टेक्नोलॉजी की प्रक्रिया आने के बाद अब रिफंड काफ़ी सरल हो गया है। जो छोटे करदाता हैं उनको पाँच हज़ार दस हज़ार का रिफंड तो पंद्रह से पंद्रह दिनों से एक महीने के अंतर आ जा रहा है। तो ये तब्दीलियाँ काफ़ी काफ़ी अच्छी रही हैं, पर ये ज़रूर है कि और सुधार की गुंजाइश थी जो नहीं हो पाया है। आ, अब क्योंकि ये Interim Budget है, इसमें ज़्यादा गुंजाइश नहीं है। आ, आ, क्योंकि जो प्रथा चली आई है उसके अनुसार जो खर्चा है उसकी स्वीकृति सरकार Interim Budget में मांगती है और टैक्स के वायदे करती है, पर टैक्स चेंजेस नहीं करती है आमतौर पे।
Siddhrtha कह रहे हैं कि और सुधार की उम्मीद थी जो नहीं कर पाई सरकार, किस तरह के सुधार हो सकते हैं ये?
तो दो चीज़ें हैं, एक तो टैक्स का सुधार और कमिंग बैक टू जो आपका पहला प्रश्न था, गुंजाइश मैं खाली बजटरी एलोकेशन के हिसाब से कह रहा था, पर कई नई स्कीम्स का जो एक्सपेंडिचर होगा वो करंट में नहीं होता, वो फ्यूचर में होता है, तो उसकी बात हम कर सकते हैं। तो पहले एक तो टैक्स रिफॉर्म है, दो चीज़ें होती हैं। जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, आप बजटरी नंबर्स चेंज नहीं कर सकते अगर वोट ऑन अकाउंट हो, पर नई जैसे कोड ऑफ टैक्सेशन या उस टाइप की चीज़ें अनाउंस कर सकते हो।
जी।
ये ज़रूरी नहीं है कि नया टैक्स लगाओ या किसी और को कम करो, बट जो आपकी इंटेंशन है और सेम चीज़ एक्सपेंडिचर साइड पे भी अप्लाई कर सकती है। तो गवर्नमेंट अगर सोचती है कि हम बड़ी स्कीम जैसे वो डिस्कस कर सकते हैं जो चर्चा हो रही है मीडिया में, अनाउंस कर सकते हैं कि हम अगले साल से इसको शुरू करेंगे। उसमें कोई बजटरी एलोकेशन की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है दस करोड़ पाँच करोड़ वो इधर उधर से लेके उसको शुरुआत भी कर सकते हैं। जो मेजर एक्सपेंडिचर होते हैं वो बाद में आएंगे। तो इसमें यही डिफरेंस है। पर अगर एक्चुअल टैक्स रिडक्शन वगैरह उसकी मैं बात कर रहा था, वो जनरली नहीं किया जा सकता।
कई स्ट्रॉन्ग डिसीजंस थे, तो ये भी माना जाता है कि आपने इतने लंबे समय तक फसल बोई है, अब वो काटने का समय आ रहा था तो अब इलेक्शंस आ गए। तो आ, ये जो रिफॉर्म्स थे ये आगे आ, नई सरकार भी इसको चलाएगी आगे, ऐसी उम्मीद की जा सकती है?
आप मिनिमम सपोर्ट प्राइस की बात कर रहे हैं?
जी।
क्योंकि हाँ, ओके, क्योंकि वही अप्लाई करती है जब काट रहे होते हैं। <laughs> देखिए, <laughs> हम लोग जो बीस साल से तीस साल से कर रहे हैं, ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस बहुत मुश्किल चीज़ है और हमें डाउट था कि ये जो अनाउंसमेंट है ठीक नहीं है क्योंकि बहुत मुश्किल है इम्प्लीमेंट करना। तो एनीवे एक्सपीरियंस वही हुआ है। अनफॉर्चुनेटली कई लोग जो हम एक्सपीरियंसड हैं वही प्रिडिक्ट कर रहे थे, अनफॉर्चुनेटली सुना नहीं। तो उससे बेहतर होता कोई और स्कीम्स, और वही मीडिया में अब चर्चा आ रही है कोई डायरेक्ट बेनिफिट या डायरेक्ट कैश स्कीम ज़्यादा इम्प्लीमेंटेबल है, तो इसकी चर्चा हो रही है। हम भी यहाँ जैसे इनकम सपोर्ट स्कीम या डायरेक्ट कैश ट्रांसफ़र या डायरेक्ट बेनिफिट स्कीम जो है, क्योंकि वो आधार का सिस्टम अब चल गया है, तो जो आधार से लिंक्ड कोई कैश ट्रांसफ़र ज़्यादा वायबल है, क्योंकि जब एमएसपी अनाउंस करो तो उसका बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर चाहिए होता है, और जो हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव जो FCI, food corporation of India etcetera, वो सब जगह है नहीं, वो तो बड़ी लिमिटेड जगह में है, और बेसिकली जो सीरियल्स इकोनॉमी थी उसके तहत बनाई गई थी एफसीआई। तो और चीज़ों की अगर एमएसपी बनाओ तो it is just administratively difficult और इम्पॉसिबल टू इम्प्लीमेंट।
एग्रीकल्चर अब एक ऐसा सेक्टर हो गया है कि आ, सबको इस पे बात करनी है, सबको इस पे चर्चा करनी है, सबको अपने आइडियाज़ देने हैं, लेकिन आ, कोई इस तरह से क्यों नहीं सोच रहा कि एग्रीकल्चर को अब हमें एक आ, बेहतरीन आगे लेकर जाना है दिशा में, क्योंकि फिफ्टी परसेंट अगर पॉपुलेशन हमारी उसी में लगी हुई है, वो एक बहुत अच्छी बात नहीं है। अगर हम अमेरिका को देखें तो सिर्फ तीन फीसदी पॉपुलेशन है और कई ऐसे मेजर्स हैं कि हमें उसको और मैच्योर करना चाहिए, ग्रो करना चाहिए। क्या क्या स्टेप्स हो सकते हैं?
जी आ, अगर आप दूसरे देशों का एक्सपीरियंस देखें तो एक विकास की प्रक्रिया में कृषि क्षेत्र पर लोगों का जो डिपेंडेंस होता है वो कई दशकों में कम होता रहे। आमतौर पे ऐसा ही देखा गया है। आ, परंतु अब और Industry सेक्टर का शेयर बढ़ता जाता है आ, आपके GDP में। आ, सबसे प्रथम जो भी प्राथमिकता होगी, जो भी सरकार हो, उसकी ये होनी चाहिए कि कैसे कृषि क्षेत्र से लोगों को Industry में लाया जाए, क्योंकि इस इस किस्म का इकॉनमी का ढांचा सस्टेनेबल नहीं है, जहां आप 50% से ज़्यादा आपकी पॉपुलेशन कृषि पर निर्भर हो और आप सिर्फ 20% से कम उससे आपकी उपज आ रही हो। तो जो सबसे बड़ी आ, सबसे बड़े फोकस का एरिया ये होना चाहिए कि किस तरीके से हम लोगों को कृषि से फूड प्रोसेसिंग में, आ, अन्य क्षेत्रों में, Industry में, Service sector में उनको हम लाएं। वह एक बेसिक रिफॉर्म की आवश्यकता है और बहुत ही फोकस तरीके से उस पर काम करना होगा। उसके साथ साथ कई अन्य चीज़ों की आवश्यकता है, जैसा कि वीरमानी साहब ने बताया कि ये एमएसपी का ढांचा एक हद तक लाभदायक होगा। उसके बाद आपको नई चीज़ें सोचनी होंगी, पैदावार बढ़ानी होगी, पूर्वी क्षेत्र में कैसे हरित क्रांति दोबारा लाई जाए उसके बारे ठोस कदम उठाने होंगे। तो इरिगेशन के ऊपर अभी भी हमारे यहाँ किसान जो है बरसात में निर्भर हैं, इसको सारा ढांचा चेंज करने की आवश्यकता है।
लोन वेवर एक ऐसा वर्ड है जिससे शायद Economist पसंद नहीं करते हैं क्योंकि उससे काफ़ी चीज़ें ख़राब भी होती हैं और एक आदत सी पड़ जाती है। तो आ, आ, लेकिन जिस तरह Siddhrtha ने बोला कि एग्रीकल्चर छोड़ के नौकरियों की तरफ बढ़ना चाहिए, नौकरियां कहाँ हैं? उसको उस उसको एक दायरा बढ़ाने के लिए क्या कुछ कदम सरकार के पास ऑप्शंस हैं, अवेलेबल हैं?
देखिए, जब हम एम्प्लॉयमेंट या जॉब्स की बात करते हैं, हम खाली डिमांड साइड पे देखते हैं, पर जो सप्लाई साइड है वो एजुकेशन और जॉब स्किल्स पे डिपेंड करती है। तो लोगों को जनरली ये पड़ गया है कि बस खाली ये डिमांड साइड नहीं है कि एम्प्लॉयमेंट की की साइड, पर एक्चुअली बिगर प्रॉब्लम है कि जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन हमारा रूरल, आप कह रहे हैं फिफ्टी परसेंट डिपेंडेंस एग्रीकल्चर पे है, पर तकरीबन साठ से सत्तर प्रतिशत लोग रूरल एरियाज़ में रहते हैं और वहाँ जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बहुत रिलेटिवली पुअर है। तो जब मैंने बात की है, जो एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज एक दो से बात की है, वो कहते हैं हम एडवर्टाइज़ करते हैं, मिलते ही नहीं है। सौ लोग अप्लाई करते हैं तो उसमें पाँच लोग हैं जो उसकी रिक्वायरमेंट मीट करते हैं और उसमें एक दो काबिल हैं जो एक्चुअली हायरिंग के लिए। तो ये बहुत ज़रूरी है कि क्वालिटी ऑफ बेसिक एजुकेशन और जॉब स्किल्स अच्छी तरह इम्पार्ट किया जाए, पर्टिकुलरली जो रूरल पॉपुलेशन जो साठ से सत्तर प्रतिशत अभी भी रूरल एरियाज़ में है। तो सबसे इम्पोर्टेंट ये है। दूसरा एग्रीकल्चर पे बस मैं एक चीज़ और ऐड करूँगा, वो है कि हमारा माइंडसेट अभी भी जो 20-30 साल पहले सीरियल शॉर्टेज होती थी उस पर लगा हुआ है। कई एग्रीकल्चरल Economist ने बताया, मैं डायरेक्टली एग्रीकल्चर एक्सपर्ट नहीं हूँ, पर जो पॉलिसीज़ हैं वो पता है, और वो है कि जो मॉडर्न एग्रीकल्चर लोग बोलते हैं, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ये वो जो नई चीज़ें हैं ना, उस पर ध्यान नहीं दे रहे। वो जो सारे पुराने एग्रीकल्चरिस्ट हैं वो वही पुरानी चीज़ें दोहराते जाते हैं। जैसे हमने एमएसपी की मेंशन की, क्यों इस ट्रैप में फंसे, क्योंकि जो सारे एडवाइज़र जो पुराने टाइम के हैं वो बस यही बोलते जाते हैं और वो माइंडसेट है सीरियल्स का। तो पर नोबडी इज़ लुकिंग एट कि भाई ये नई चीज़ें जो आ रही हैं उसको कैसे, तो तो one of the ways exactly, तो दो तरीके हैं, एक तो जनरेट जॉब जैसे इन्होंने बोला, और दूसरा है जो एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइज करिए, उसमें भी काफ़ी स्कोप है अभी।
जी, तिलहन हो गए, दाल हो गए, इस पे अभी भी हम आत्मनिर्भर नहीं हैं, इन पे ध्यान देने की आवश्यकता है।
सब्सिडीज़ तो बहुत दी जाती हैं इस सेक्टर को, लेकिन जिस तरह से स्किल आप कह रहे हैं नहीं है, मे बी ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ बढ़ा जाए, क्योंकि अब तो दुनिया में आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हो इस चीज़ को।
जी, ये सब एक काफ़ी नीश किस्म के पदार्थ हैं। आ, जैसे तेल हम अभी भी काफ़ी बड़ी संख्या में हम इंपोर्ट करते हैं, आ, मलेशिया से करते हैं, दूसरे देशों से करते हैं, पाम ऑयल हो गया, इन इन तरह की चीज़ों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। जैसे हम बात कर रहे थे दाल में आज भी जो है आ, कभी आ, कभी दाम बढ़ जाते हैं, कभी घट जाते हैं। तो इस पे यदि हम दाल पे फोकस करें, तिलहन पे फोकस करें, जैसा विरमानी साहब बता रहे हैं वैल्यू एडेड क्रॉप्स पे फोकस करें, जिसकी ऑर्गेनिक पे फोकस करें, तो ये थोड़ी हम हमारे जो माइंडसेट है उसमें तब्दीली लाने की ज़रूरत है।
जी, और शायद इसी वजह से उम्मीद काफ़ी की जा रही है कि इस Budget में कुछ ना कुछ इस तरह के अनाउंसमेंट्स होंगी इस सेक्टर के लिए, लेकिन और बाकी सेक्टर्स के लिए क्या कुछ होगा इस पर भी रहेगी एक नज़र, और हम चर्चा रहेंगे जारी एक छोटे से ब्रेक के बाद भी।
राष्ट्रपति भवन स्थित जयपुर स्तंभ।
145 फीट ऊंचा ये टावर ब्रिटिश वायसराय को जयपुर के तत्कालीन महाराजा सवाई माधव सिंह की भेंट। स्तंभ का ऊपरी हिस्सा कांच से बने षटकोणीय सितारे और कांस्य कमल से सुसज्जित। स्तंभ के भीतर लगी पांच टन वजनी शाफ्ट से ये कमल घूमता है छह इंच वृत्ताकार, और ये प्रक्रिया दोहराई जाती है हर तीन सेकंड बाद, बार बार।
कृषि तो एक इमोशनल सेक्टर है और इसे वाइब्रेंट एग्रीकल्चर बनाने की ज़रूरत है, लेकिन गोल्ड को भी बहुत प्यार करते हैं भारतवासी और हाल ही में गोल्ड का इंपोर्ट भी किया गया, गोल्ड को खरीदा गया, नौ साल बाद खरीदा गया है। फॉरेक्स रिजर्व्स काफ़ी अच्छे हो गए हैं, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो जो अंतर्राष्ट्रीय माहौल है उससे लड़ पाने के लिए क्या सक्षम है?
देखिए, तकरीबन छः महीने पहले सिचुएशन बहुत ख़राब लग रही थी, पर ये पिछले तीन थ्री टू सिक्स मंथ में बहुत तब्दीली आ गई है। एक तो जो फेडरल रिज़र्व का उम्मीद थी कि वो चार बारी इंटरेस्ट रेट रेज़ करेगा और उसका नेगेटिव इफ़ेक्ट हमारे पे होता है, क्योंकि हमारे सेंट्रल बैंक पे भी प्रेशर पड़ता है कि इंटरेस्ट रेट को बढ़ाए, तो वो प्रेशर जो है वो अब तकरीबन वो कम हो गया और तकरीबन ख़त्म हो गया है अगले साल के लिए। तो ये एक बहुत तब्दीली है। दूसरा, ऑयल प्राइसेस जो तकरीबन 80 और 80 के पास पहुंच गई थी, वो अब 60 पे निकल आई हैं और उम्मीद है कि एटलीस्ट अगले तीन छः महीने में मॉडरेट रहेंगी। तो इन दोनों चीज़ों का काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा हमारे एक्सचेंज रेट पे, रिजर्व पे और जो प्राइवेट कंजम्पशन है उस पे भी। तो इस एस्पेक्ट से अब कोई ख़ास वरी नहीं है, तो इसलिए गवर्नमेंट बड़ा ईज़िली, जैसे आपने फिस्कल कहा है, हो सकता है कि वो थोड़े एडवांटेज लें इसका and take some fiscal risk on the fiscal side by announcing, जैसे कह रहे थे प्रोग्राम्स वगैरह।
जैसे एग्जाम्पल्स?
हाँ, क्योंकि पहले नहीं, जो इनकम स्कीम बेसिकली एग्जांपल यही दो आ रहे हैं। एक किसी टाइप की इनकम स्कीम जो प्राइमरीली फार्मर्स के डायरेक्टेड होगी, पर वो थोड़ी मुश्किल है क्योंकि जैसे आंध्र प्रदेश की रायतू बंधु स्कीम की बात हो रही है, पर उसके लिए लैंड रिकॉर्ड चाहिए होते हैं और वो देश में सब जगह नहीं है।
जी जी।
तो सम वेरिएशन कह रहे हैं लोग, तो हो सकता है, there is a possibility, और वो इंट्रोड्यूस हो सकती है क्योंकि ज़्यादा एक्सपेंडिचर्स वो इम्प्लीमेंट करने में ही तीन से छः महीने लग जाएंगे, तो अगली Budget में उसका प्रोविज़न हो सकता है जब एक्चुअल Budget आएगी। और दूसरी जो बात हो रही है वो इनकम टैक्स रिफॉर्म की हो रही है।
उसमें किस तरह की उम्मीद की जा सकती है, क्योंकि उस पर तो सबकी नज़र रहती है और हमारे दर्शकों की खास तौर पर।
हाँ, इसका अगेन जो मैं पहले मैंने इंडिकेट किया, एक्चुअल टैक्स रिडक्शन तो नॉर्मली नहीं कर सकते वोट ऑन अकाउंट या इवन Interim Budget पे, तो उम्मीद ये है कि जो स्ट्रक्चर स्ट्रक्चरल चेंज अनाउंस हो सकता है, तो वो जो लोग हैं उम्मीद उन, उनको डायरेक्टली पता नहीं लगेगा, बट सिंप्लीफिकेशन जो हम कहते हैं simplification of the tax code, जो टैक्स टेररिज्म की बात होती है, ये वो उसके दिशा में आ, कुछ हो सकता है।
हम्म हम्म चलिए, टैक्स के बारे में तो कुछ भी कम हो या सिंप्लीफाई भी हो तो वो एक अच्छी खबर होती है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ये हमने देखा है कि बड़ी है और ख़ासकर कम्युनिकेशन सेक्टर में और साथ में मैन्युफैक्चरिंग में, जो कि पहले मैन्युफैक्चरिंग में ज़्यादा होती थी और कम्युनिकेशन में कम होती थी, ये क्यों?
कम्युनिकेशन में काफ़ी लोगों ने निवेश किया है, काफ़ी एम एंड ए की एक्टिविटी हुई है, इन वजह से आ, जो FDI है उसमें वृद्धि हुई है। मैन्युफैक्चरिंग में अगर आप देखें तो नया निवेश कम रहा है आ, और वह एक शिकायत रही है सरकार की कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जहां की नौकरियां ज़्यादा होती हैं वहां पर निवेश कम रहा क्योंकि वहां पर कैपेसिटी ज़्यादा थी। अगर सौ अगर आप देखें तो ज़्यादातर कंपनियों के पास अभी भी स्पेयर कैपेसिटी है। यदि वो सौ गाड़ियां बना सकती हैं तो वो अस्सी बना रही हैं, या अगर सौ किलो साबुन का पाउडर बना सकते हैं तो अस्सी या पचासी प्रतिशत ही बना खपत है वहाँ पे। तो इस वजह से क्योंकि निवेश कम रहा है डोमेस्टिक और फॉरेन दोनों क्षेत्र में आ, कमी आ, कमी मेरे ख्याल से इसी वजह से है।
आयात कम करना है, निर्यात ज़्यादा करना है, तो आ, क्या हम उम्मीद करें कि मेक इन इंडिया या स्किल इंडिया जैसी कोई चीज़ें पर कुछ और एम्फेसिस हो सकता है
देखिए, ये इस वक्त जो जनरल इकोनॉमी पे है, मेरा ख्याल नहीं है कि ख़ास कुछ होगा।
अंतरिम Budget की वजह से?
दो जो एक्सटर्नल में मैं एक चीज़ भूल गया बताना, वो तो अपॉर्चुनिटी साइज़, ये तो हमने थ्रेट्स डिस्कस की थी, वो चली गई हैं ऑयल या इंटरेस्ट रेट वाली, पर अपॉर्चुनिटी एक बहुत बड़ी है जिसको मेरी उम्मीद है, पर पता नहीं कुछ करेंगे, और वो है जो ये टैरिफ वॉर चल रही है यूएस और चाइना की, उससे कई अपॉर्चुनिटीज़ हुई हैं, वहाँ पे अनसर्टनटी हो गई है, तो जो कंपनीज़ हैं वो बाहर देख रही हैं और जो कंट्रीज़ मेंशन की जाती हैं उसमें वियतनाम और इंडिया की बात होती है कि जो सप्लाई चेन्स हैं वो देख रहे हैं कहाँ जा सकते हैं और वियतनाम और इंडिया की तरफ नज़र है।
हम्म हम्म हम्म।
तो आ, मुझे उम्मीद है कि गवर्नमेंट इसको पुश करेगी क्योंकि उससे FDI की जो आपने बात की, FDI बढ़ेगा, सप्लाई चेन्स आएंगी, निर्यात बढ़ेगा, आयात कम होगा। तो वो जो मैकेनिज़्म है वो एक्चुअली मेक इन इंडिया का मोर रिलायबल या सस्टेनेबल चीज़ होगी। तो थोड़ा बहुत तो ध्यान इस पर दे रही है गवर्नमेंट, पर पता नहीं उस पर कुछ और एम्फेसिस देंगे। फॉर एग्जांपल जब सप्लाई चेन्स होती हैं उसको कहते हैं हम संक कॉस्ट होती हैं, तो जब चीन में बना रहे हो कुछ तो वो सेटअप वहाँ पे बना हुआ है, तो उसको मूव करने के लिए कुछ कॉस्ट एक्स्ट्रा करनी होती है, तो उसको टैक्स इंसेंटिव की बात हो सकती है। पर एज जैसे मैंने बोला एक्चुअल टैक्स इंसेंटिव तो नहीं दे सकते इस पॉइंट पे अगर Interim Budget है।
तो जैसे कि आपने कहा कि अमेरिका और चाइना के बीच जो टैरिफ वॉर को लेकर जो चल है, तो वो एक अवसर है, सुनहरा अवसर भारत के पास, वो मौके को भुनाने की बहुत ज़रूरत है। उसके लिए जो आर्थिक एक माहौल है वो हमें देश और दुनिया को दिखाना पड़ेगा कि काफ़ी अच्छा है। आ, आ, चाइना की बात की गई यहाँ पर, चाइना में इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा वो इन्वेस्ट करते हैं, उनकी लॉजिस्टिक कॉस्ट बहुत कम आती है, हमारी बहुत ज़्यादा आती है। इंफ्रास्ट्रक्चर पे काफ़ी काम हुआ है, पूरे ज़ोरों शोरों से सरकार लगी रही, क्या आगे भी यही जारी रहेगा? क्योंकि बिग टिकट अनाउंसमेंट्स हुई हैं इंफ्रास्ट्रक्चर में, बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स हैं जो अभी हैं, जो अभी 2022 तक उम्मीद की जा रही थी।
जी, जो निवेश हुआ है उसके अलावा प्रोसीजरल सिंप्लीफिकेशन पे का, काफ़ी ध्यान दिया जा रहा है। यदि आप देखें तो एक लॉजिस्टिक्स डिवीजन की गठन हुई है जिसमें सारा फोकस ये है कि कैसे लुधियाना से या अलवर से कोई सामान यदि मुंबई के पोर्ट पर जा रहा है तो कैसे उसको कोई रुकावटें नहीं आए, चाहे वो बॉर्डर चेक पोस्ट हो, चाहे वहाँ पे जो लंबी कतारें हैं उसको कम करने की कोशिश की जा रही है, जो पेपर वर्क है उसको उसमें तब्दीली लाने की कोशिश की जा रही है। जो निवेश है उसके अलावा प्रोसेसेस को सिंप्लीफाई करने पे ध्यान दिया जा रहा है।
क्रूड ऑयल के तो चलिए स्ट्रैटेजिक रिजर्व्स बन रहे हैं, जो कि एक बहुत बढ़िया बात है। कम से कम 10-15 दिन के लिए कोई आफत नहीं आएगी भारत के ऊपर अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है। लेकिन उसके अलावा हमें अब आगे बढ़कर थोड़ा ग्रीन एनर्जी के बारे में सोचना चाहिए। बहुत उम्मीद थी इस सरकार से भी कि इन सेक्टर्स में बहुत कुछ होगा। क्या अंतरिम Budget में कुछ उम्मीद इसके बारे में की जा सकती है, जैसे इलेक्ट्रिक हो या सोलर हो?
नहीं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और सोलर अलायंस का तो काफ़ी काम हो गया है। I don't expect के इस Budget, Interim Budget की ये टाइप ऑफ इशू नहीं है।
नहीं है,
Interim Budget में इवन तो जो इमीडिएट इश्यूज़ हैं, ये तो लॉन्ग टर्म इशू है, इसकी कोई ऐसे जल्दी नहीं है। पर
लेकिन एक सोच दिखाती है सरकार की।
हाँ, पर जो पहले इशू वो बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये आपने जैसे बोला इंफ्रास्ट्रक्चर में मेरे हिसाब से बहुत काम हुआ है और ग्लोबली इतना रिकग्निशन नहीं है इस पे, तो गवर्नमेंट को ये ज़्यादा प्रोपोगेट करना चाहिए।
हाँ,
तो ऑल अक्रॉस द बोर्ड अगर आप हाईवेज़ लीजिए, रेलवेज़ लीजिए, वाटरवेज़, सब द लॉजिस्टिक्स का बात की और क्या कहते हैं जीएसटी जो जो बैरियर्स होते थे वो जीएसटी के अंतरिम सारे निकल गए हैं।
बंदरगाह
तो बहुत प्रोग्रेस मेरे हिसाब से हुई है। पर जो बाहर के लोग हैं वो अभी भी सोचते हैं जो 10, 15, 20 साल पहले हमारा इंफीरियर इंफ्रास्ट्रक्चर ये वो था, तो मेरा ख्याल इस दिशा में कि इंटरनेशनल इसकी जो इम्प्रूवमेंट हुई है वो थोड़ा प्रोपगेट करना चाहिए, बताना चाहिए।
बताना चाहिए कि किस तरह से गांव-गांव तक पहुंच गई है सड़कें और वहां की भी जो कारीगर हैं वो भी अपना अब आगे बाहर निकल रहे हैं और जो हाउसिंग फॉर ऑल के साथ साथ जो और बातें चल रही थी वो भी रोज़गार भी मिल रहे हैं। जो आप कह रहे हो कि लोक लुभावन Budget अगर हम कहें कि हो सकता है क्योंकि ये इलेक्शन ईयर है, किन किन सेक्टर्स में कुछ स्टिमुलस की उम्मीद हम कर सकते हैं या नहीं?
स्टिमुलस की ज़रूरत ही नहीं है। <laughs> स्टिमुलस तो जैसे मैंने कहा जो फोकस होगा वो जो जो प्रॉब्लम जो चर्चा हो रही है, जैसे फार्मर्स डिस्ट्रेस की चर्चा हो रही है, उसके तहत कुछ स्कीम हो सकती है। इस तरह जो immediate important problems political economy की होंगी उस पर ही ज़्यादा।
कोई यूनिवर्सल बेसिक इनकम टाइप की कोई चीज़?
हाँ, वो वेरिएशन है, that is a means of reaching farmers.
हाँ
क्योंकि जैसे मैंने बोला जो लैंड रिलेटेड चीज़ें हैं वो मुश्किल हैं करनी, पर अगर हम रूरल लें तो रूरल के जैसे मैंने बोला 65 प्रतिशत शायद है रूरल पॉपुलेशन, और उसके बीच में फार्म रिलेटेड लोग हैं 50 प्रतिशत। तो अगर कोई यूनिवर्सल इनकम या जिस तरह मैं मैंने एडवोकेट किया है नेट इनकम ट्रांसफ़र, उसको करो तो रूरल फोकस्ड हो तो इमीडिएटली तकरीबन 35 प्रतिशत उसमें से निकल जाता है और फिर थोड़ा बहुत करके वो फार्मर्स पे ही पहुंच जाती है। सो, उस टाइप का कुछ होगा। इवन दो directed at farmers, थोड़ा फार्मर्स पुअर सब मिला के एक इनकम स्कीम हो सकती है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप स्टूडियो में आए और Siddhrtha आपका भी शुक्रिया। तो लबोलुबाब ये है कि आ, क्योंकि अंतरिम Budget है तो कुछ ऐसे आर्थिक सॉल्यूशंस नहीं निकाले जाएंगे जिनका लॉन्ग टर्म असर हो, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि कुछ कुछ सेक्टर्स होंगे जहां पर कुछ कुछ अनाउंसमेंट्स हो सकते हैं। इस सब पर रहेगी अर्थनीति की नज़र। आप देखते रहिए Rajya Sabha TV.